Hi guys, welcome you all to the channel. Bail लेना इतना आसान नहीं होता। Bail का नाम सुनते ही जो कॉमन मैन होता है उसके मन में एक अजीब सा डर भी पैदा हो जाता है, और जिसने किसी क्राइम में इन्वॉल्व होता है या फिर उसको किसी ने किसी क्राइम में इम्प्लिकेट किया होता है, फंसाया होता है, उसका नाम डाल दिया होता है सो that वो परेशान हो, उसके लिए भी इतना आसान नहीं होता। इन सभी चीज़ों में सिर्फ एक ही बात दिमाग में आता है कि bail सबसे पहले ले कैसे। गाइस, तो हम आज के वीडियो में यही डिस्कस करेंगे कि bail कैसे ले, bail के क्या ग्राउंड्स हो सकते हैं, bail लेते टाइम किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और bail मिलने के बाद आपको क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए सो that आप फिर से जेल में नहीं जा सकें, और bail कितने टाइप का होता है, कुछ टिप्स ऐसे शेयर करेंगे जिससे कि आप अगर bail मिलता है तो bail के बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले I would like to request, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel and video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो जो bail होता है सिर्फ एक जो टेम्प्रेरी रिलीफ होता है, ये परमानेंट नहीं होता। ऐसा नहीं कि bail आपको एक बार मिल गया तो आप बस फ्री हो गए, आप, आपका कोई उसमें रोल नहीं है, अब आप एकदम फ्री हो गए, बिल्कुल भी नहीं। देखिए क्या होता है कि जब आपका किसी केस में नाम आता है, आप या फिर आपने कोई क्राइम किया उसमें आपका नाम आ गया, तो पुलिस आपको arrest करती है। arrest करने के बाद पुलिस का ड्यूटी है कि वो आपको with in twenty four hours magistrate के सामने प्रेजेंट करे आपको। और अगर मजिस्ट्रेट को लगता है कि पुलिस का केस स्ट्रांग है तो आपको जेल भेज देती है। जेल भेजने के बाद ये होता है कि आपके फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स किसी वकील साहब को एंगेज करते हैं, उनको एंगेज करने के बाद उनको केस समझाते हैं और वकील साहब bail अच्छे से आपकी बात को सुन के bail के मैटर पे आर्गूमेंट करते हैं और bail में bail मिल जाती है आपको, bail ग्रांट हो जाता है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि पूरे केस से आप बाहर निकल गए, पूरे केस से आपका नाम बाहर आ गया, अब आपका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। जी नहीं, इसका मतलब ये है कि इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने कर लिया है, पुलिस का इन्वेस्टिगेशन हो गया है, आपको जेल में रखने से उनका कोई पर्पस फुलफिल नहीं होगा, कोई पर्पस सॉल्व नहीं होगा। देखिए bail जो होता है ये आपका राइट है, bail आपका राइट है, but at the same time जो जज साहब है उनका ये डिस्क्रिशनरी पावर है कि वो आपको bail दे या नहीं दे, ये जज साहब के हाथ में होता है। ऐसा नहीं कि उन, उनको बाउंडेशन है कि आपको जेल, अ, bail दे ही, बट ये है कि उनका डिस्क्रिशनरी पावर है, वो चाहे तो bail आपको दे भी सकते हैं, नहीं दे सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है आपके जो केस है उस पर डिपेंड करता है कि आपको bail मिलेगा या नहीं, ये डिपेंड करता है केस टू केस। तो जज साहब देखते हैं कि आपका अगर जो केस है वो bail देने लायक है तो इजीली आपको bail मिल जाता है। तो bail बेसिकली तीन तरीके का होता है। अगर हम देखें कितने टाइप्स के bail होते हैं तो तीन टाइप्स के bail होते हैं। एक जो रेगुलर bail होता है, दूसरा anticipatory bail होता है और थर्ड interim bail होता है। interim bail का अगर एग्जांपल दूं मैं तो जैसे कि कोविड के टाइम पे 90 डेज़ के लिए बाहर लोगों को छोड़ दिया जाता है कि 90 डेज़ बाद आप आओगे, तो that is kind of interim bail only.
सेक्शन 437 में ट्रायल कोर्ट में आप जो होता है interim बेल के आप फ़ाइल करते हैं ट्रायल कोर्ट में जब सेक्शन 437 के अंडर में तो आप रेगुलर बेल के लिए फ़ाइल करते हैं। सेक्शन 438 में anticipatory bail के लिए फ़ाइल करते हैं और सेक्शन 439 में सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट में आप बेल के लिए फ़ाइल करते हैं। तो जो रेगुलर बेल होता है उसमें आप अपने मैटर्स को, आपके वकील साहब आपके मैटर को प्रॉपरली रखते हैं कोर्ट के सामने, आपकी डिटेल बताते हैं, सारी चीज़ें बताने के बाद वो आपके मैटर पे आर्ग्यू करते हैं और उसके बाद रेगुलर बेल आपको ग्रांट हो जाता है। और जो anticipatory bail होता है उसमें आपका एंटिसिपेशन होता है कि कोर्ट जो पुलिस है मुझे arrest कर लेगी, तो आप कोर्ट से anticipatory bail के लिए अप्लाई करते हैं सेक्शन 438 में। आपको लगता है कि किसी चीज, किसी एफआईआर में मेरा नाम आ सकता है, पुलिस मेरे को arrest कर सकती है, तो ऐसे में आप anticipatory bail ले लेते हैं। तो अब बात करें अगर ग्राउंड्स की, तो देखिए ग्राउंड सबसे पहला तो ये हो सकता है काफ़ी टाइम आपने जेल में बिता दिया है और इन्वेस्टिगेशन भी कंप्लीट हो गई है, तो आपको पुलिस स्टेशन में रख के पुलिस का कोई पर्पस सॉल्व नहीं होगा। सबसे फर्स्ट एंड बेसिक जो ग्राउंड होता है ये आ जाता है। नेक्स्ट ये आ जाता है कोई आपके अगेंस्ट एविडेंस मिला नहीं, कोई सबूत मिला नहीं, इन्वेस्टिगेशन होने के बाद इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो गई है, पुलिस के हाथ में कोई एविडेंस नहीं आया। नेक्स्ट ये हो सकता है कि आपके पास से कोई भी ऐसा चीज़ रिकवर नहीं हुआ इन that particular केस, आपके पास से कोई रिकवरी नहीं हुई, कोई कोई सामान ऐसा बरामद नहीं हुआ जो आपके अगेंस्ट जाता हो, ये भी एक आपका ग्राउंड हो सकता है। arrest के टाइम पे जब पुलिस क्या करती है कि जब आपको arrest करती है तो आपका पास से जो arrest at the time of arrest जो भी आपके पास सामान होता है, सपोज अगर कोई आपने IT act के अंडर में भी कोई क्राइम किया है तो जो आपका लैपटॉप है, फ़ोन है, उसमें से अगर कुछ एविडेंस मिलता है तो उस वो रिकवरी में आता है, और वो अगर उसमें कुछ भी आपके लैपटॉप में, फ़ोन में अगर कोई मटेरियल है जो आपके अगेंस्ट है तो वो यूज़ कर सकती है पुलिस, और at the time of granting bail जब आप बेल के लिए एप्लीकेशन डालेंगे तो उस बेसिस पे पुलिस अपोज कर सकती है। अब जान लेते हैं कंडीशंस के बारे में कि जब आपको कोर्ट बेल देता है तो बेल दे देता है, हम सर्टेन कंडीशंस रखता है। तो फर्स्ट कंडीशन ये होता है कि आप पुलिस और कोर्ट के साथ कोऑपरेट करेंगे, आप कभी भागेंगे नहीं, आपको जब बुलाया जाएगा आप कोर्ट के सामने प्रेजेंट हो जाएंगे, इन्वेस्टिगेशन में कोऑपरेट करेंगे पुलिस के साथ, पुलिस स्टेशन में जब भी बुलाया जाए आप जाएंगे। नेक्स्ट ये होता है कि आप कभी जो विटनेसेस हैं उनको इन्फ्लुएंस नहीं करेंगे, उनको डराएंगे धमकाएंगे नहीं। ये बेसिक जो कंडीशंस होते हैं कोर्ट लगाता है at the time of bail, और कुछ श्योरिटी भी रखवा लेता है, डिपेंड करता है केस to case. Supreme court का एक जजमेंट था Arnesh Kumar versus state of Bihar 2014 का जजमेंट है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि पुलिस के पास अगर सफिशिएंट ग्राउंड नहीं है तो वो किसी को arrest नहीं करे अननेसेसरीली, जब तक उसके पास सफिशिएंट ग्राउंड नहीं है किसी को भी ऐसी जाके arrest नहीं कर ले। Rini Johar versus state of MP 2016 का केस है। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि अनजस्टिफाइड arrest नहीं होना चाहिए, जो जब भी पुलिस वाला arrest करे तो उसके पास जस्टिफाइबल ग्राउंड्स होना चाहिए।
DK Basu versus state of West Bengal की बात करें तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि जिसको arrest करते हैं, आपने देखा होगा कि पुलिस क्या करती है कि arrest करने के बाद मार पिटाई करती है जिसको भी arrest किया उसके साथ, लेकिन DK Basu versus state of West Bengal में सुप्रीम कोर्ट ने कैटेगरिकली बोला था कि इनह्यूमन बिहेवियर नहीं होना चाहिए, अमानवीय व्यवहार नहीं होना चाहिए, आपने जिसको arrest किया है उसके साथ ह्यूमन व्यवहार होना चाहिए, मारपीट उसके साथ नहीं होना चाहिए। तो ये जो ये बेसिक केसेज है जिनको किसी भी bail bail के टाइम पे जो वकील साहब होते हैं इन जजमेंट्स को यूज़ करके bail ले लेते हैं। देखिए, bail लेना आसान नहीं है तो ज़्यादा टफ भी नहीं है। ये है कि वकील साहब को अच्छे से आपका केस की तैयारी कर लेना चाहिए और आप जब बता रहे हैं तो आपके पास ये होना चाहिए कि वकील साहब को ढंग से केस बताए, because आपके बताने के बेसिस पे ही वो एक एप्लीकेशन तैयार होता है, bail एप्लीकेशन तैयार होता है और उसके बाद कोर्ट में प्रेजेंट होता है। प्रेजेंट होने के बाद बहस होता है, आर्गूमेंट होता है कोर्ट के सामने। जो पीपी होता है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर, पुलिस डिपार्टमेंट, उनके साइड से भी लॉयर्स होते हैं और आपका केस अगर फिट बैठता है और प्रॉपर आर्गूमेंट होता है तो आपको bail मिल जाती है। तो ये था कुछ bail से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जानकारी। I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन पूछ सकते हैं। Thank you.